नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है आठ नवंबर मंगलवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। साल भर में पचपन लाख से अधिक श्रद्धालु रामदेवरा पहुंचे। अब भाजपा का निकलेगा प्रचार रथ, सभी विधानसभा क्षेत्र में जाएगा। वन रक्षक भर्ती में परीक्षार्थियों को स्लीपर पहनकर आना होगा। अब दिल्ली में बैन हो सकती है राजस्थान रोडवेज की बसें। और डाक सेवक घर जाकर बनाएंगे जीवन प्रमाण पत्र। और अब खबरें विस्तार से। डाक विभाग की ओर से देश के प्रमुख मंदिरों का प्रसाद श्रद्धालुओं को घर बैठे उपलब्ध कराने के लिए शुरू की गई योजना राजस्थान में सफल होती नहीं दिख रही है। प्रदेश में अब तक केवल जैसलमेर में रामदेवरा स्थित बाबा रामदेव मंदिर ही इस योजना से जुड़ा है। ताज्जुब की बात यह है कि एक साल में रामदेवरा से भी केवल एक श्रद्धालुओं ने घर बैठे स्पीड पोस्ट से प्रसाद मंगवाया है, जबकि साल भर में रामदेवरा आने वाले भक्तों की संख्या पचपन लाख को पार कर गई। पाली का बल्लालेश्वर गणपति मंदिर प्रदेश का दूसरा मंदिर है जिसने इस योजना में रुचि दिखाई है। राजस्थान में भाजपा ने जनवरी तक कांग्रेस सरकार के खिलाफ माहौल खड़ा करने का ब्लूप्रिंट फाइनल कर दिया है। केंद्रीय संगठन और प्रभारी अरुण सिंह ने इसकी मंजूरी जारी कर दी है। अब भाजपा गहलोत सरकार के चार साल के कार्यकाल के काउंटर से लेकर नए साल तक गहलोत सरकार के खिलाफ बड़ा माहौल बनाने जा रही है। इसी कड़ी में तय किया गया है कि दो सौ विधानसभाओं में प्रचार रथ गांव ढाणी तक जाएंगे। करीब नौ से दस दिन तक कुल तीन सौ किलोमीटर तक ये रथ चलेगा। वन रक्षक भर्ती परीक्षा बारह व तेरह नवंबर को होगी। इसके लिए दौसा जिला मुख्यालय पर 26 सेंटर बनाए गए हैं। इसमें आठ सरकारी और 18 प्राइवेट शिक्षण संस्थान को सेंटर बनाया गया है। परीक्षा चार पारी में होगी। प्रत्येक पारी में दस हजार आठ अभ्यर्थी पंजीकृत हैं। इस हिसाब से जिला मुख्यालय पर दोनों दिन में चालीस हजार से अधिक अभ्यर्थी आएंगे, जिसमें अधिकांश लोकल हैं। परीक्षा में पहली पारी का समय सुबह दस बजे से दोपहर बारह बजे तक और दूसरी पारी में दोपहर ढाई बजे से शाम के साढ़े चार बजे तक होगी। इस भर्ती में अभ्यर्थी स्लीपर पहनकर आ सकेंगे। दिल्ली में प्रदूषण बढ़ने के साथ ही बाहरी राज्य से आने वाली बी एस फोर डीजल बसों पर संकट खड़ा हो गया है। यही वजह है कि राजस्थान से दिल्ली जाने वाली रोडवेज बसों का सफर कुछ महीनों में रुक सकता है। वजह एनसीआर में प्रदूषण कम करने के लिए बनाई गई सुप्रीम कोर्ट की कमेटी ने फिर से बी एस फोर की जगह बी एस सिक्स की बसें चलाने की सिफारिश की है। इतना तय है कि कुछ महीनों में प्रदेश की बी एस फोर की छह सौ पचास बसों पर पूर्णतः रोक लग सकती है। ये पैंतालीस सौ करोड़ रुपए के घाटे में दबे राजस्थान परिवहन निगम के लिए बड़ा झटका है। अब पेंशनर्स को जीवन प्रमाण पत्र बनाने के लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। डाक विभाग ने ये काम अपने हाथ में लिया है, जिसके तहत देश भर में पोस्टमैन घर घर जाकर पेंशनर्स के डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट बनाएंगे। बुजुर्गों को जीवन प्रमाण पत्र के लिए कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अब पेंशनर्स अपने नजदीकी डाकघर के पोस्टमैन या ग्रामीण डाक सेवक के माध्यम से डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट बनवा सकेंगे। इसके बदले सत्तर रुपए का शुल्क देना होगा। झालावाड़ में भी ये व्यवस्था शुरू हो गई है।
टोंक में जिला स्तरीय तैराकी प्रतियोगिता के लिए स्विमिंग पूल की व्यवस्था तक नहीं हो पाई है। नियमों के विपरीत तालाब में बच्चों को स्विमिंग करवा दी, जबकि नियम के तहत ये स्पर्धा स्विमिंग पूल में ही करवाई जानी चाहिए। स्विमिंग पूल में तैराकी स्पर्धा सुरक्षित भी रहती है, लेकिन जिले में लंबे समय से तैराकी स्पर्धा तालाबों में ही करवाई जाती है। क्षेत्र के काशीपुरा स्कूल में तैराकी प्रतियोगिता में बयासी छात्र छात्राएँ भाग ले रहे हैं। कई खिलाड़ियों ने बताया कि उन्हें गहरे पानी में तैरने में परेशानी आई, साथ ही तालाब कच्चा होने के कारण पानी भी साफ नहीं था। पिछले सप्ताह 16 नए खनन पट्टे जारी होने के बाद राजस्थान में बजरी के वैध पट्टों की संख्या 28 हो गई है, पर दरें कम नहीं हुई है। जगह और दूरी के हिसाब से ये 900 से 1300 रुपये प्रति टन की रेट पर बिक रही है। लगाम लगाने का सबसे आसान रास्ता एमपी की तर्ज पर चेक पोस्ट स्थापित बनाना है। पड़ोसी राज्य एमपी में अवैध खनन व रॉयल्टी की चोरी रोकने के लिए पुलिस, खनिज, राजस्व, वन व परिवहन विभाग की संयुक्त चेक पोस्ट बनी है, जबकि राजस्थान में अलग अलग विभाग जांच करते हैं। राज्य में ऐसी चेक पोस्ट बनने पर बजरी तीस फीसदी तक सस्ती हो सकती है। राजस्थान में अफसरों एवं मंत्रियों के बीच खींचतान रह रहकर बाहर आ रही है। यहां तक बात सामने आ रही है कि सीएम की समीक्षा मीटिंग के बाद विभागीय अफसर अपनी बैठकों में मंत्री तक को नहीं बुला रहे हैं। एक नया ट्रेंड सामने आ रहा है जिसमें अफसर सीधे मीटिंग्स लेकर दिशा निर्देश जारी कर रहे हैं। हालांकि सीनियर मंत्रियों को लेकर ऐसा नहीं है। उधर एसीआर के अधिकारी मंत्रियों को दिए जाने जैसे बड़े मुद्दे में अब ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री राजेंद्र गुढ़ा की भी एंट्री हो गई है। bikaner शहर के पुराने सिनेमा हॉल में सोमवार रात अचानक आग लग गई। आग इतनी जबरदस्त थी कि हॉल के अंदर रखे फर्नीचर के साथ ही ऊपर लगा टीन शेड भी जलकर गिर गया। पिछले 22 साल से बंद इस सिनेमा हॉल के अंदर कबाड़ भरा पड़ा था, जिसमें आग लग गई और पूरे हॉल में फैल गई। गनीमत ये रही कि इस हादसे में कोई घायल नहीं हुआ। मुरलीधर व्यास नगर और बिछवाल से दमकल गाड़ियों ने मौके पर पहुंचकर आग पर करीब दो घंटे की मशक्कत के बाद काबू पाया। राजस्थान सरकार ने देर रात राज्य प्रशासनिक सेवा के पिछहत्तर अधिकारियों की ट्रांसफर लिस्ट जारी कर दी है। इसमें दौसा जिले के कई अधिकारियों को इधर उधर किया गया है। लिस्ट में सबसे चर्चित ट्रांसफर जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी शिवचरण मीणा का है, जिन्हें टोंक जिले का अतिरिक्त जिला कलेक्टर लगाया गया है। सीईओ मीणा को पिछले दिनों चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री परसादी लाल मीणा ने बजट घोषणाओं की समीक्षा बैठक से बाहर निकाल दिया था। डंपिंग यार्ड के धुएं से उदयपुर के बलीचा के पंडित दीनदयाल नगर में लोगों का सांस लेना बेहद मुश्किल हो गया। नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया और एमएलए फूल सिंह मीणा के कई बार बोलने के बावजूद भी उदयपुर कलेक्टर और नगर निगम कमिश्नर ने कोई कदम नहीं उठाया। हैरानी वाली बात यह है कि नगर निगम में भाजपा का बोर्ड होते हुए भी भाजपा के वरिष्ठ नेता कटारिया और विधायकों की सुनवाई नहीं हो रही है। अफसरों की लापरवाही से कॉलोनी के बच्चे बुजुर्ग बीमार हो रहे हैं। राजस्थान लोक सेवा आयोग की ओर से नगर नियोजन विभाग में सहायक नगर नियोजक के कुल तिरालीस पदों पर भर्ती के लिए आवेदन की कल अंतिम तिथि है। 20 से 40 साल के युवक 1 जनवरी 2023 तक इसमें शामिल हो सकेंगे। कैंडिडेट का सिलेक्शन एग्जाम के माध्यम से होगा। सभी प्रश्न ऑब्जेक्टिव टाइप में होंगे। कैंडिडेट 9 नवंबर 2022 की रात्रि 12 बजे तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।
सीकर में ट्रेन में एक महिला का ढाई लाख रुपए का मंगलसूत्र चोरी हो गया। चोरी की ये घटना चूरू जयपुर पैसेंजर ट्रेन में हुई। महिला ने अब जीआरपी पुलिस थाने में शिकायत दी है। सीकर के सांवली गांव की सुनीता ने जीआरपी पुलिस स्टेशन सीकर में रिपोर्ट देकर बताया कि वो अपने पीहर मंडावा से सीकर आने के लिए फतेहपुर स्टेशन से ट्रेन में बैठी थी। उसने ट्रेन में बैठने के लिए कुछ देर बाद देखा तो गले में पहना हुआ पांच तोले के सोने का मंगलसूत्र गायब था। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा की तैयारियों में राजस्थान सरकार और कांग्रेस पार्टी जोर शोर से जुट गई है। राजस्थान में ये यात्रा मध्य प्रदेश के रास्ते से झालावाड़ जिले में प्रवेश करेगी। मध्य प्रदेश में राहुल के यात्रा मार्ग में कई जगह घना जंगल है। वन विभाग के अफसरों ने राहुल की यात्रा में जुटे कांग्रेस के आला नेताओं को यात्रा के दौरान सावधानियां बरतने और मार्ग में थोड़ा सा बदलाव करने का सुझाव भी दिया है। सीएम खुद राहुल के यात्रा रूट पर सुरक्षा व्यवस्थाओं का जायजा ले रहे हैं। राजस्थान में आज से मौसम की फिजा बदलने के आसार हैं। मौसम विभाग ने अगले दो दिन हल्की बारिश के आसार जताए हैं। खासतौर पर पश्चिमी राजस्थान के अधिकांश इलाकों में हल्की बारिश हो सकती है। 10 नवंबर से प्रदेश में पारे में गिरावट का दौर शुरू होगा। मौसम विभाग के मुताबिक राजस्थान में पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो चुका है। इसके प्रभाव से आज राज्य के अधिकांश भागों में बादल छाए रहेंगे। कई जगह हल्की बारिश भी हो सकती है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।